हेलो फ्रिंट्स मैं हूँ दिवया और वेलकम है आपका मेरे चानल दिवयास किजिन में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक पनीर भुची की रेसिपी बहुत ही अमेजिंग सी टेस्टी सी रेसिपी है और पनीर तो सबका फेवरेट होता है आए चले देखते हैं मेरे है परनीर पुरूशी कीम में सीब्सक्वाध कर्का पनीर भुची की रेसिपी और रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे आने वाली नही रेसिपी का नोटिफिकेशन मिल जाए तो आये चुले देखते हैं इसकी रेसिपी तो यहां पर हमने एक पैन में ऐल ले लिया है एक चमच के कर लाटावा पैयास में यहां पर याले हूं इसको अभी हम सौते कर लेते हैं थोड़ा सा थोड़ा सा पैयास का color ट्रॉंसिंट हो जाए थोड़ा पैयास ड्रांस्पेररन जासा हो जाए तब तक हम अइसे करेंगे इसके बात मैं इसमें डाल रहे हूं हूँ तमाटर जोकी मै और इसके बाद में डाल रही हूं धनिया, सुका धनिया है ये और इसमें डालेंगे थूड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा डाल गई हूँ हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डाला है नामक, इन सभी को मिक्स कर लेंगे अच्छे से और दो-तीन मिनट के लिए अभी हम इस मसाले क और बूलेंगे तो मसाला अभी है अच्छे से भून चुका है इसमें मैं डालने लगी हूँ कैप्सिकम जो कि मैंने ये बारी बारी काट के कैप्सिकम रखा हुआ है इससे पनेर बुर्जी का टेस्ट और भी मज़िदार हो जाता है तो अभी इसको भी हम सौते कर लेंगे कैप्सिकम बहुत जल्दी गल जाता है तो बस अभी हम इससे थोड़ा सा भूनेंगे इस तरीके से जब तक ये गलना जाए थोड़ा अब मैं इसमें डाल रही हूँ पनीर पनीर को मैंने मोटे वाले कदू कस्ते ग्रेट कर लिया था आप इसे हाथ से मैश भी कर सकते हैं तो इसको भी हम थोड़ा मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा हम पनीर को भूनेंगे अभी हम इसको अच्छे से भून लेंगे और इसमें मैं पानी दालने से क्या होगा कि जो हमारी पनीर भुर्जी है वह बहुत एकदम सुखी सी नहीं लगेगी तो यहां पर इसे अच्छी से मिक्स कर लेंगे और इसमें मैं डाल रही है हुम गराम मसाला तो बहुत सारा यहां पर मैं डाल रही हुँ चौपके हुआ अरा धनिया और इसको अभी हम कर लेंगे मिक्स मिंटो में बनने वाली पनीर भुर्जी बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है यह देखिए कितनी अच्छी कंसेस्टेंसी की आई है देखने में भी कितनी अमेजिंग सी लग रही है इसको करते हैं हम गर्मा-गर्म सर्फ इसको आप पनाठे रोटी या नान के साथ सर्फ करें बहुत ही टेस्टी लगती है और इसको हम गार्णिश कर रहे हैं थोड़ी से मिट के साथ यह लीजिए हमारी पनीर बुर्जी बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है तो अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दे शेयर कर दे और कॉमेंट सेक्शन में लिक के जरूर बताएं आपको मेरी यह रेसिपी कैसी लगी फिर मिलते हैं नेक्स्ट किसी रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाइ बाइ